नमस्कार, बॉलीवुड धमाल में आपका स्वागत है। मैं हूं हुज़ैफा कौर। अभिनेता मनोज वाजपेयी के पिता राधाकांत वाजपेयी का लंबी बीमारी के बाद निधन हो गया। रविवार की सुबह उन्होंने अंतिम सांस ली। कुछ हफ्ते पहले ही तबीयत बिगड़ने पर राधाकांत वाजपेयी को दिल्ली के एक अस्पताल में भर्ती करा गया था। उनके निधन की खबर सुनते ही उनके गांव में शोक की लहर है। वे बिहार के बेतिया शहर के पास एक छोटे से गांव बेलवा के रहने वाले थे। सितंबर महीने में मनोज वाजपेयी के पिता की तबीयत अचानक बिगड़ गई थी। उस वक्त अभिनेता केरल में शूटिंग कर रहे थे। जैसे ही उन्हें इस बारे में बता, पता चला, शूटिंग रोककर वे परिवार के पास पहुंचे थे। जब पिता की तबीयत में थोड़ा सुधार हुआ तो मनोज बाजपेयी शूटिंग पर लौटे। एक इंटरव्यू में बातचीत करते हुए मनोज बाजपेयी ने कहा था कि उनके पिता ने उन्हें हमेशा पहले पढ़ाई पूरी करने की सलाह दी। मनोज ने कहा, अठारह साल की उम्र में मैं बिहार के एक गांव से दिल्ली आया। मैंने दिल्ली यूनिवर्सिटी ज्वाइन किया, ग्रेजुएशन खत्म किया, जो कि मेरे पिता का सपना था। वह नहीं चाहते थे कि मैं अपनी पढ़ाई छोड़ूं। मैं वाकई चाहता था कि उनके सपनों को पूरा करूं और किसी तरह मैंने कोर्स खत्म कर लिया और डिग्री ली। आज उनका निधन हो गया है। आमिर खान की बेटी आयरा खान सोशल मीडिया पर काफ़ी एक्टिव हैं। वह अपने डिप्रेशन से लेकर मेंटल हेल्थ पर खुलकर बात करती रही हैं। अब एक वीडियो पोस्ट कर उन्होंने बताया, हाल ही में उनकी दवा बदली गई थी, जिसके बाद उनकी तबीयत ठीक नहीं है। उन्हें बहुत गुस्सा आता है क्योंकि वह डिप्रेशन का शिकार हैं और समझ नहीं आ रहा है इन सबसे कैसे निपटे। आयरा बताती हैं कि उन्हें आमतौर पर गुस्सा नहीं आता है। उन्होंने इस बारे में अपने डॉक्टर से भी बात की। दस मिनट के वीडियो में आयरा ने अपने फैंस को स्वास्थ्य के बारे में जानकारी दी है। उन्होंने बताया कि उन्हें पिछले कुछ दिनों से बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा है। ऐसा आमतौर पर उनके साथ नहीं होता है। कई बार उन्हें शर्मिंदगी भी महसूस होती है क्योंकि उन्हें नहीं पता कि अपने गुस्से से कैसे डील किया जाए। उनके डॉक्टर का मानना है कि गुस्सा का मेल दवाओं के बदलने का साइड इफेक्ट तो बिल्कुल भी नहीं है। आयरा ने आगे बताया कि शुक्रवार को वह ड्राइव कर घर जा रही थी, लेकिन ऐसा वह नहीं कर पाई। फिर वह फुटबॉल खेलने चली गई, लेकिन उससे भी चीज़ें बेहतर नहीं हुई। वह गाड़ी चला रही थी तभी उन्हें महसूस हुआ कि वह गुस्से में है और खुद ड्राइव करने की हालत में नहीं है। उन्होंने किसी को लेने के लिए बुलाया। वे आगे कहते हैं कि मैंने सोचा ऐसी हालत में एक मशीन को कंट्रोल करना सही नहीं है, इसलिए मैंने कार सड़क किनारे खड़ी कर दी और फिर मुझ, कोई मुझे लेने आया था। मैं बस रोती रही, रोती रही और रोती रही। अक्टूबर 2020 में आयरा खान ने डिप्रेशन का खुलासा करते हुए कहा था, मैं डिप्रेशन में हूँ, मैं करीब चार सालों से डिप्रेशन में हूँ। मैं डॉक्टर के पास गई थी, मैं क्लिनिकली डिप्रेस्ड हूँ, लेकिन अब मैं अच्छा महसूस कर रही हूँ। एक साल से मैं मेंटल हेल्थ पर कुछ करना चाह रही थी, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं, इसलिए मैंने सोचा कि मैं आपको अपनी यात्रा पर लेकर जाती हूं और देखते हैं कि क्या होता है।
अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत के निधन के बाद रिया चक्रवर्ती चर्चा में आई थी। ड्रग्स केस में उनका नाम आने पर उन्हें गिरफ्तार किया गया था। अब धीरे धीरे रिया फिर से नॉर्मल जिंदगी की ओर लौट ही रही थी। बीते कुछ दिनों से बिग बॉस 15 में हिस्सा लेने को लेकर रिया का नाम सामने आ रहा था। उन्हें उसी स्टूडियो जाते हुए स्पॉट किया गया था जहां शो की कंटेस्टेंट तेजस्वी प्रकाश पहुंची थी, जिसके बाद इन खबरों को लेकर और भी कयास लगाए जाने लगे कि लेकिन अब रिया ने एक पोस्ट कर इन अफवाहों पर विराम लगा दिया है। रिया ने साफ कर दिया है कि वह सलमान खान के शो में हिस्सा नहीं लेगी। उन्होंने अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी पर लिखा, मुझे लगता है कि मेरे बारे में ऐसी अफवाह उड़ रही है कि मैं टीवी शो बिग बॉस में हिस्सा ले रही हूँ। ये बस एक क्लियर करने के लिए कि इन बातों में कोई सच्चाई नहीं है। मैं बिग बॉस का हिस्सा नहीं हूं। आपको बता दें, बिग बॉस को लेकर रिया का नाम काफी समय से उछाला जा रहा था। इन अफवाहों को तब और हवा मिली जब उन्हें एक स्टूडियो में दे-, जाते देखा गया जहां बिग बॉस के कंटेस्टेंट पहुंचे थे। कई मीडिया रिपोर्ट में यह दावा किया गया था कि मेकर्स ने उन्हें 35 लाख रुपए हर हफ्ते की भारी भरकम डील की थी। हालांकि रिया ने अपने पोस्ट से इन सब अफवाहों पर रोक लगा दी है और अब बिग बॉस 15 का आगाज हो चुका है। बिग बॉस ओटीटी के ग्रैंड फिनाले के बाद से फैंस बिग बॉस 15 का इंतजार कर रहे थे। ऐसे में 2 अक्टूबर की रात 9:30 बजे दर्शकों का ये इंतजार सलमान खान की एंट्री के साथ पूरा हुआ। एक और जहां शो के सभी कंटेस्टेंट के नाम सामने आए तो वहीं दूसरी ओर सलमान खान के स्वैग ने शो में चार चांद लगाए। बिग बॉस 15 का आगाज हो चुका है। शो की शुरुआत में घर की थीम के बारे में बताया गया। बताया गया कि शो की थीम इस बार जंगल है और इस जंगल के टाइगर सलमान खान है। इसके बाद सलमान खान ने जंगल है आधी रात है गाने पर डांस परफॉर्मेंस दी। इसके बाद सलमान ने स्वैग से स्वाग-, स्वागत पर भी अपना दम दिखाया। सलमान खान ने अपने डांस परफॉर्मेंस के बाद घर का टूर करवाया और कहा कि जो भी होगा इस बार खुलकर होगा, क्योंकि इस बार घर की चार दीवारी नहीं होगी। इसके बाद सलमान ने सभी को इंट्रोड्यूस भी कराया। टीवी शो जोधा अकबर में सलीमा बेगम का किरदार निभा चुकी टीवी एक्ट्रेस मनीषा यादव ने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। इस खबर के सामने आने के बाद से ही हर कोई हैरान है। वहीं सोशल, सोशल मीडिया पर सितारे और फैंस मनीषा को याद करते हुए श्रद्धांजलि दे रहे हैं। बता दें कि मनीषा यादव ने अक्टूबर को आखिरी सांस, 1 अक्टूबर को आखिरी सांस ली। मरहूम एक्ट्रेस के निधन का कारण अभी तक सामने नहीं आया है, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मनीषा का निधन ब्रेन हेमरेज की वजह से हुआ है। वहीं इस दुखद खबर की पुष्टि उनकी जोधा अकबर की को स्टार एक्ट्रेस परिधि शर्मा ने की। आज तक से बातचीत के माफ कीजिएगा, बातचीत एक इंटरव्यू में बात माफ कीजिएगा एक इंटरव्यू में बातचीत के दौरान परिधि, परिधि ने बताया कि शो के ऑफ एयर होने के बाद वो मनीषा के लगातार संपर्क में नहीं थी। परिधि ने आगे कहा, लेकिन एक व्हाट्सएप ऐप ग्रुप है जिसका नाम मुगल है और सभी अभिनेत्रियों जो शो में बेगम थी उस ग्रुप का हिस्सा हैं, इसलिए हम संपर्क में रहते हैं और अगर किसी के जीवन के बारे में कुछ शेयर करना है तो हम ग्रुप पर करते हैं। मुझे इस बारे में कल ग्रुप में पता चला और मैं शॉक्ड हो गई। परिधि ने बातचीत में आगे ये भी बताया कि मनीषा ना सिर्फ एक बेहतरीन एक्ट्रेस थी बल्कि हमेशा एनर्जी से भरपूर रहती थी। उनके निधन की खबर पर यकीन कर पाना मुश्किल हो रहा है। वहीं सबसे ज़्यादा दिल को परेशान करने वाली बात यह है कि मनीषा का करीब मात्र एक साल का बेटा है। आपको बता दें कि मनीषा ने बेटे का पहला बर्थडे जुलाई में मनाया था। बॉलीवुड धमाल में फिलहाल के लिए इतना ही। दीजिए इजाज़त, नमस्कार।